नमस्कार दोस्तों, YouTube के जड़ी बूटी ज्ञान चैनल में आप सभी का एक बार फिर तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, प्रकृति की खजाने से आज हम एक और नया मोती छांट कर लेकर आए हैं, उसकी जानकारी लेकर आए हैं। दोस्तों, वे बहुत गुणी है, स्वास्थ्य के लिए और बहुत कीमती औषधि बूटी है।
दोस्तों, आज हम जिस जड़ी बूटी की जानकारी लेकर आए हैं वह मधुमेह रोग की श्रेष्ठ औषधियों में गिनी जाती है। सप्तरंगी बूटी का पौधा झाड़ की तरह फैल जाता है। यह बूटी दक्षिण भारत के क्षेत्रों में खूब उगती है। यह खाली पड़ी भूमि में, नदी नालों के किनारे, समुद्र तटीय क्षेत्रों में दूर दूर तक फैली दिखती है। इसका पौधा सदा हरा भरा रहने वाला झाड़ की भांति का होता है। इसे सप्तचक्रा, स्वर्णमूला, सप्तरंगी, एक नायक, भूरी गंधा, बोकरा तथा सेलेशिया चाइनेंसिस आदि नामों से पुकारा जाता है। इसके पत्र तीन से छह इंच लंबे अखंड होते हैं। इसके पुष्प पीत वर्ण के तथा तीन से छह सात के गुच्छों में लगे रहते हैं। इसका जो फल होता है वह छोटा गोल होता है। कच्चे रहने पर हरे रंग का तथा पकने पर लाल वर्ण का हो जाता है। प्रत्येक फल में एक बीज निकलता है और फल का गूदा सफेद रंग का होता है। इसकी जड़ सुनहरी दिखती है, जिसको तोड़ने पर अंदर से सात चक्रों के समान जो एक झलक दिखाई देती है, जो सात रंगों की झलक सी दिखती है। इसी कारण इसे सप्तरंगी व सप्तचक्री भी कहा जाता है। इसके पौधे पर दिसंबर से लेकर जनवरी माह में पुष्प लगते हैं, जो अप्रैल तक दिखते हैं। इसके बाद फल लगते हैं। इसके गुणधर्मों की प्रकृति की बात करें तो दोस्तों, सप्तरंगी कसाय, तिक्त रस वाली तथा लघु रुक्ष तीक्ष्ण गुण वाली होती है। इसका जो विपाक होता है वो कटु तथा प्रकृति उष्णवीर्य होती है। यह कफ पित्त दोषों का शमन करने वाली बूटी है तथा मधुमेह नाशक, शोथ सूजन दूर करने वाली, रक्त शोधक, महीना खुलकर लाने वाली, गर्भाशय को उत्तेजित करने वाली, भूख में वृद्धि करने वाली, पित्त की वृद्धि करने वाली बेहतरीन बूटी होती है। चलो दोस्तों, इस बूटी की मात्रा, प्रयोग और प्रयोग किए जाने वाले भाग आदि के बारे में बात करते हैं।
जड़ का
औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है।
अतः सप्तरंगी की जड़ का अगर काढ़ा प्रयोग करते हैं तो 20 से 30 एमएल तक की मात्रा में, और अगर छाल मतलब छाया में शुष्क चूर्ण लेते हैं तो 2 से 5 ग्राम तक की मात्रा में आयु बल प्रकृति आदि को ध्यान में रखते हुए कर सकते हैं। दोस्तों, सप्तरंगी बूटी को मधुमेह यानी शुगर व उसके उपद्रवों की अच्छी बूटी माना जाता है। यही नहीं, कितने ही विद्वानों ने इसके प्रयोगों व शोधों में इसे मधुमेह रोग को नियंत्रित करने वाली श्रेष्ठ प्रभावी बूटी के रूप में पाया है। यही नहीं, भले ही सैकड़ों औषधियां बूटियां मधुमेह रोग में उसके उपद्रवों, मूत्र की अधिकता, मूत्र में ग्लूकोज का जाना, हृदय की दुर्बलता, यकृत विकारों, आंतों की कार्यक्षमता में कमी होना, कब्ज, मल का सख्त व गांठों युक्त आना, पीड़ा से आना आदि रोगों में यह बूटी सप्तरंगी ओस बहुत कारगर बूटी है। इस प्रकार यह माना गया कि मधुमेह रोगों में सप्तरंगी बूटी जो है वो श्रेष्ठ प्रभावी है, बहुत अधिक प्रभावी है। इस प्रकार सप्तरंगी मधुमेह रोगियों के लिए रामबाण रोग नाशक, रक्षक, जीवनदायक बूटी हो सकती है। यह यकृत विकारों यकृत विकारों के कारण होने वाली शुगर रोग की समस्या में अच्छी लाभप्रद बूटी है। इसके चूर्ण की अपेक्षा इसकी ताजी जड़ ही प्रयोग करना अधिक अच्छा रहता है। यह रक्तगत व मूत्रगत शर्करा यानी ग्लूकोज की समस्या को प्रभावी ढंग से नियंत्रित करने में मदद करती है। अतः इसकी मूल की जो उचित मात्रा में आयु बल प्रकृति मात्रा अनुपान आदि का ध्यान रखते हुए काढ़े, शीत कसाय, क्वाथ, चूर्ण, रस आदि के रूप में सलानुरूप इसका प्रयोग कर सकते हैं और अपने व अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करने में मदद कर सकते हैं। दोस्तों, अपने पाचन संस्थान का ध्यान रखें, पेट का भी आप निरीक्षण करते रहें, स्वास्थ्य को हितकारी भोजन लें तथा हानिकारक पदार्थों का त्याग करें और अपने व अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें।
आशा है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इसमें दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी है तो कृपया लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इस जानकारी को अधिक से अधिक भाई लोगों तक पहुंचाइए, जिससे अधिक से अधिक भाई लोग इसका लाभ उठा सकें, इसका फायदा ले सकें। तो दोस्तों अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।